अगर आप GrandRP में नए हो तो इस वीडियो को देखते रहो तो कि end तक पता लग जाएगा कि पैसे कैसे कमाने है और आपकी first card कैसे लेनी है free में तो कि यह है GrandRP Beginner's Guide इससे पहले how to start playing GTA 5 roleplay के episode में मैंने आपको बताया था कि Grand roleplay कैसे download और install करना है आज के वीडियो में आपको उसके आगे का बताऊंगा इवन अगर आपको 25,000 डॉलर्स का reward चाहिए न तो description में दिये link से GrandRP के लिए register कर लो बिल्कुल free है और आपको bonuses भी मिलेंगे जैसे भी यह one of the best roleplay server है GTA 5 का तो जैसे ही आप पहली बार server में login करोगे आपको अपना character create करना पड़ेगा तो आप select कर लो अपना gender, अपने efficient features modify कर लो, hair shell पगेदर रखलो और अपना character बना लो उसके बाद आप game में आ जाओगे, graphic settings अपने PC के according select कर लेना and then आप एक hotel के room में हो, वहाँ से भाहर आओ and lift की मतद से ground floor पे जाओ अब screen के top में आपको task दिख रहा है कि talk to a reception girl, तो वहाँ जाओ and I want to reunite family पे click कर लो अब वहाँ पे बहुत सारी families दिख रहे हैं जो कि server की top families हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको join करो तो escape दबा दो and एक map दिखेगा, यह basically quest trail है जो आपको complete करनी है ताकि आपको कुछ पैसे मिल सके और गारी मिले तो बस बाहर आजाओ hotel के and जो NPCA वहाँ पे जाकर कहो rent a scooter, तो आपको एक scooter मिल चुका है अब आपको map पे electric station जाना है, जिसका mark लगा हुआ भी है, वहाँ जाओ and get employed पे click करो अब आपका task है या 100 dollars कमाना, जिसके लिए yellow mark पे जाओ, वहाँ wires का button बनाने का try करो and ऐसे एक बार करके आपको 30 dollars मिल जाएंगे, तो चार बार करके आपको 120 मिलेंगे, बस आपका पहला task हो गया and अब आप leave कर दो job को and बाहर आके scooter की मदद से postal जाना है, जो map पे marked है, वहाँ जाओ NPC पे जाकर pick a package पे click करो और आपको 500 dollars मिले हैं, उसे ले लो, ये use होंगे driving license लेने में जो आपका next task है तो बाहर आकर scooter पे बैठो and जो location marked है, वहाँ पर जाओ, licensing center पे आपको एक NPC मिलेगा, उससे कहोगी I want to get a driver's license आपको 500 जो मिले थे, वो अब कट चुके होंगे and आप एक blue car में बैट गए हो, जिसमें G press करके speed limit को 90 कर लो बस अब एक बात है जो आपको complete करना है, बस 2-3 मिनट में ही हो जाएगा, जिसके बात आप घूमके यही पर वापस आ जाओगे और आपको driving license मिल चुका होगा, जो 30 days के लिए valid है, साथ ही आपको एक car भी मिली है जो हम आगे use करेंगे पर पहले उसी scooter पे बैट हो and next task की तरफ जाओ, जो कि यह oil rate, वहाँ पे e-press करना and gasoline choose कर लेना आपको चार oil drills दिख रहे होंगे, उन पे hold करके रखना है करके and आपको मिल जाएगा एक gasoline का barrel, ऐसे 5 बार करना है and आपके पास 5 barrels आ चुके होंगे तो अब next task है इनको sell करना, जिसके लिए आप map पे जो location दिख रही है वहाँ पर जाओ और NPC पे जाके look at the prices पे click करो and जो 5 gasoline के barrels हैं उन्हें sell कर दो, कायद इससे तो आपको मिलना चाहिए थे 340 dollars पर आपको मिले 5,000 dollars जो कि gift है server की तरफ से बस अब आखरी task है वापस hotel पे जाना और वहाँ पर अपनी car को spawn करना तो NPC पे जाके कहो कि I want to place the vehicle and that loader को select कर लो ये है आपकी मुफ्त की car, I know बिल्कुल भी अच्छी नहीं है दिखने में पर speed decent है अब आप इससे basic jobs करने के लिए use कर सकते हो, जिससे और पैसे कमा गए एक अच्छी car ले पाओगे तो ये आदे घंटी की quest है, जिससे ये सोच के design किया गया कि आपको server का basic idea लग जाए आपको थोड़े पैसे दिये जाते हैं और एक free card भी दी जाती है, उन पैसे उसे तो मैंने एक sim card और एक level 1 का backpack खरीद लिया है, जोगी बहुत काम आने वाल है उसके लिए आपको 4 grand coins भी मिले हैं और 10 दिन का prime भी मिलके हैं, जोसे prime किया हो तो हैं कैसे आप free में GC ले सकते हो, उसके लिए left वीडियो बे क्लिक करो, और वो 5 तरीके जानने के लिए जिनसे आप धेरो पैसे कमा सकते हो, उसके राइट वीडियो बे क्लिक करो, description में दिये लिंक से grand RP अभी जोइन करो, बिलकुल free है रेजिस्टर करना, और ये one of the best GTA 5 का roleplay server है